नमस्कार दोस्तों इजला उश्मा आपका फिर से स्वागत है मैं डोकेट दीपाक आज आपको बताऊंगा कि एक्सिडेंट के केस में कलेम कैसे लिया जाता है जी हाँ दोस्तों एक्सिडेंट का नाम भी बुरा ऐसा बुजरुग बोलते हैं और उसका कारण भी है क्योंकि ए चलिए क्सिडेंट के बाद ट्रीटमेंट में लाजहों रुपे खर्च भी हो जाते हैं तो दूस्तों एक्सिडेंट में जब कoiपक हो जाता है तो अपना साम momencie जीवन नहीं जी सकता है तो इसे में ट्रीटमेंट पे भी लाखों रुप sco जाते हैं और उसकी नोकरी भी चल जाती है तो वो कोल्ट में claim case फाइल कर सकता है और उसका मुआवजा पा सकता है दोस्तो इसी परकार जो किसी की मृत्यू हो जाती है उस मृत्यू में जो उसके dependent होते हैं जो उसके आसरित होते हैं वो claim case फाइल कर सकते हैं और उस मृत्य होने वाले इंसान की age उसकी कमाई उसके profession और उसके आश्रितों के संख्या के हिसाब से multiplier लगे उसका भी claim case उसके आश्रित file कर सकते हैं ये case लगेगा कहां ये case voter accident claim ट्रिमिनल में लगेगा ओर district and session judge जो होता है उसको इसकी पावर होती है तो दोस्तो जब आप claim petition file करते हो तो उसमें कौन-कौन से दस्तावेज चाहिए claim petition file करने के लिए आपको सबसे जुरूरी दस्तावेज जो है वो एक FIR चाहिए FIR वो FIR होगी जो accident करने वाले driver की एक खिलाफ होगी और उस accident से ही उसकी rash और negligent driving करने बारे report exception 133 में दर्ज होगी तो दोस्तो FIR आप देंगे उसके बाद post-mortem report देंगे अगर कोई गुजर जाता है उसकी जिसमें clearly उसकी जो cause of death होता है उसकी मृत्यू का कारण होता है वो लिखा होता है और उसके बाद अगर injured है तो वो अपना treatment record प्लस जो MLC होता है medical legal certificate वो court में पेश करेगा उसके बाद दोस्तो अपनी income के proof अपना age का proof अपनी dependency का सबूत वो court में देना होता है तो SM में जब गवाही की बात आती है तो गवाही में जो police का record है पुलिस समंदी record है FIRE है 173 की रिपोर्ट है कई बार कई जगे routine में court क्या करते हैं कि जो certified copy होती है उसी से काम चला लेते हैं क्योंकि वो public record की certified copy है और कई बार जब कोई officer अगर नहीं मानते हैं तो ऐसे में पुलिस वाले को बुला के उसको साबित करा दिया जाता है अयो की गवाई से उसके बाद दोस्तों आप medical record आपका जो लाखों में खर्चा हो रखा है उसको साबित करने के लिए जो concern doctor है या फिर्मान लीजिए जिस shop से आपके bill बने हुए है वो आपको वहां से साबित करवाने पड़ेंगे आपको उनका खर्चा बरना पड़ेगा record की पर आएगा वो आके बताएगा कि यह bill genuine है और हमारे द्वारा issue किये गए है तो दोस्तों उसके बाद बात रहती है एज की एज प्रूफ आप अधार कार्ड, birth certificate या matriculation certificate से साबित कर सकते हैं उसके बाद earning proof, earning proof अगर कोई employee है तो वो अपनी salary statement के थ्रू जो है अपनी earning साबित कर सकता है record मंगवा सकता है concerned company and department से उसके बाद अगर कोई private person है कोई businessman है तो वो income tax return जो file करी की जाती है उसके द्वारा भी अपनी earning को साबित कर सकते हैं दोस्तों आपको court में इन गवां को जो है जरूर बुलाना होता है साथ में petitioner के भी बयान होते हैं इसके बाद आप जो जिन बातों का आप ध्यान रखेंगे मुकुदमा करते हुए या इस सब प्रोशिडिंग में वो यह है कि आप जो है अपने जितने भी दस्तावेज हैं उनकी मूल परती आप court से पहले अपने पास रखेंगे इस प्रकार आपको यह दस्तावेज जो है वो इस प्रकार आपको यह दस्तावेज जो है वो संभाल के रखने है दोस्तों इन केसीज में क्लेम जो है court cash में भी दे सकता है और fd की सूरत में भी दे सकता है तो इस वीडियो में इतना है दोस्तों अगर आपको वीडियो में जनकारी सही लगिए तो वीडियो को लाइक करना चलन को सब्सक्राइब करना साथी अगर आपकी फिर भी कोई क्वरी रहे गई है तो आप कमेंट सेक्षिन में पूछ सकते हों थेंक्यू